कि अलो गाइस आप देखर हमारे यूटूब चैनल कॉंसेट कॉंपेटर में गाइस आपका स्वागत है तो चला गाइस आज के वीडियो में बताऊंगा कि मोबाल की स्क्रीन दिख सकते हैं। तो चला गाइस अफी निख सकते हैं ८ोबाल इकूब चैनल को स्बस्क्राइब ने किया है तो उसमें प्योस आपको स्क्रीण वीडियों सबसे बिले देख पाएंगे तो चले गैस इस वीडियो को में स्टार्ट करते हैं तो सबसे बिले गैस आपको PC को ओन कर दिना है और ओन करने के बाद गैस वास आपको ब्राउजर को उपन कर दिना है तो चले गैस वास आपको ब्राउजर को उपन कर दिना है और उ देखने के बाद वास आपको उसकी जो अपिसल साइट है तो उसमें आपको क्लिक कर दिना है तो जो लेकिन वास आपको पर्चेस करना है इस एप्लिकेशन को तो वास आपको बाइनाव पे क्लिक करके पर्चेस कर सकते हो तो जो लेकिन वास आपको बाइनाव पे क्लिक कर दि thто the constraint करने के बाद को से को इस अप्लिक्सन को इस्टोर कर दिनिस तो इस तिरह आपको इस अप्लिक्सन को डाउनोड कर दिन Blade और download करने के बाद अगे process वास हे आपको बता देता हूँ तो वास आपको इस application को open कर देता हूँ और open करने के बाद आपको इस application को install कर देता हूँ थो शन्maya का सवास हे लिस अगे process देखने को बिल जाएंगे तो चलिए कि इस वासे में फिर से यह application को open कर देता हूँ तो चलिए वासे में इस application पर click कर देता हूँ तो गाइस अभी देख सकते हैं कि जो हमें application download किया है और वासे में install किया है वह हमारा application open हो रहा है तो इस तर आपको download करके install करना है तो अभी देख सकते हैं कि वहाँ से अमरा application open हो गया है तो इस तरह आपको इंटरपी सबसे बिले देखने को मिल जाएंगे तो वहाँ से जो हमने application download किया है और install किया है वहाँ अमरा application open हो गया है तो चले कि इस वहाँ से में आपको PCB वहाँ से आपको mobile से USB वहाँ से आपको connect करना है तो चले कि इस वहाँ से आपको USB केबल लेना है तो इस केबल वहाँ से आपको CPU में लगा देना है तो चले कि इस वहाँ से में लगा देता हूँ और connect करने के बाद आपको mobile का setting वाला option है तो guys उसमें आपको click कर दिने है तो चलिए वास में setting वाला option पे click कर दिने है तो इस तरह वास आपको click कर दिने है और click करने के बाद आपको आजाने है नीचे और नीचे आने के बाद आपको additional setting वाला option पे click कर दिने है तो चलिए guys वास म क्लिक तो इस तरह आपको जो कोड आई गाय तो वास्य आपको टाइप करना है तो चलए करने के बादा और घृस्ट करना निचे आने के अपड़ा को यूस्ट भी वाला ऑप्शन ले तो घृस्टि उस्मेंаров को जोब और on connect के पात जो हमारा PC है तो इस PC में हमारा जो mobile की screen है तो इस screen वहाँ से हमारा capture हो रहा है तो उसमें guys time लगेगा तो वहाँ से आपको wait करना है तो चलहे ग्याँ यए इस वास में जो पीसे में application open किया है तो वहाँ से आपको mouse से click कर दिना है तो अपी दिख सकते हैं कि मारा processing वहाँ से start हो रहा है तो अपी दिख सकते हैं कि मारा processing वहाँ से start हो रहा है तो वहाँ से आपको जिस device का आपको वहाँ से नाम दिखने को मिल जाएंगे तो वहाँ से आपको connect कर सकते हूँ अमारा नाम प्रिक्र देता हूं तो जो मोबैल की स्क्रीन है तो इस स्क्रीन उसमें आपको टायम लगेगा 있어 वाशारपको वेट करना है तो चले के इस वास में वेट कर दिया है तो अपर देख सकते हैं कि हमारा mobile की screen PC में capture हो गया है तो अपर देख सकते हैं तो इस तरह वाह से आपको USB cable से mobile की screen PC में capture करना है तो इस तरह वाह से आपको आसन तरह के उसमें कर सकते हो तो चलिए इस वहां से आपको इस तरह आपको इग्णोर पे क्लिक कर दिना है तो चलिए वहां से मने क्लिक किया तो अपी देख सकते हैं कि मोबाईल की स्क्रीन है तो इस स्क्रीन वहां से मारा पीसी में आ गया है तो चलिए वहां से मोबाईल में लाइक को बड़ा दीता हू पीसी को स्क्रीन मिरर वासे मोबाईल में किया है तो इस तरह वासे आपके कनेट करके मोबाईल के स्क्रीन पीसी में मिरर कर सकते हो तो चले कि इस वासे में इस्टोग्राम उपन मोबाईल में कर दीता हूँ तो जो मरा पीसी में उपन हो जाएंगे तो चले कि इस वासे में ज मिरर हो रहा है तो चलर कर स्वार जहता है यूटुब को उपन कर नहां हो तो तो चाहिए सब्लिक्त खाते हैं कर दो डिख सकते हैं कि यूटुब दूश्र भी केबल से कर सकते हो तो चले कैस मैं उम्मेद करता हूँ किया आप लोगों को वीडियो पसंद आएगा वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक किजिए और चैनल को सब्सक्राइब किजिए थेंक यू